Hello student, my name is Sipra Outta, today I am going to start the third chapter of political science. How do state government work? जो state government होती है, वो किस तरह से work करती है, वो हम आपको इस chapter में बताएंगे. सबसे पहला होता है, why do we have the state government? हम state government क्यों रखते हैं? हम state government इसलिए रखते हैं, क्योंकि इंडिया जो एक huge country है. इंधिया इजे फिट विच्टेंट इजए इन सेरी टावर ऑड और उनकी जो सेट्र गवर्मेंट की जो पावर इसको क्या किया गया है इसमें स्टेट में . प्रोवाइट वर्ट कॉंसिटिशन अफ इंडिया फॉर दा इसमूथ फंसन अफ द गंति कि जिस तरह से हमारी कंट वह जो इस्टेट ग्वर्मेंट होती है वो अपने इस्टेट के लिए क्या होती है रिस्पॉंसिबल होती है वहाँ पर इस्टेट ऐसे है जहां पर एक हाउस होता है पुछ state ऐसे हैं इंडिया के जहां पर two house होते हैं. In the state where are the two house there is the legislative council. उसको क्या कहा जाता है? Legislative council कहा जाता है and the legislative assembly. Unicameral और bicameral दो तरह की state हमें इंडिया में देखने को मिलते हैं. Unicameral state वो होते हैं जहां पर single house होता है. जहां पर केवर legislative assembly होती है और यहां बाई-कैमरल States वो होते हैं जहां पर दो हाॉस देखने को मिलते हैं जहां पर legislative council अब यहां रहा ह। काउंसल होती है उसको विधान परिशत कहते हैं और जो लिधान परिशत होती है उसको विधान सभा कहा जाता है और जो विधान परिशत होती है उसको अपर हाउस कहा जाता है और जो विधान सभा होती है उसको लोवर हाउस कहा जाता है जिस तरह से तो हाउस हमारे सेंटर ले सबसे पहले जो बिल होते हैं प्रपोजल बनाने के लिए कानून बनाने के लिए प्रपोजल पास ए लौ और तो अमेंड एंड एंड एग्जिटिंग ऑन दफ वनी स्कॉर्ड एंड बिल सबसे पहले जो बिल होते हैं प्रपोजल बनाए जाते हैं और बिल को क्या किया जाता है पास किया जाता है बिल बना कर कहां पर इंड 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 जाती है one bill is the approved with majority vote और जो भी बिल पास किया जाता है उसकी क्या होती है majority vote होते है it send the other house उसके बाद जब बिल जो होता है पास हो जाता है उसके बाद उसको दूसरे house में भी जा जाता है where is court goes through same procedure और वहाँ पर वहीं प्रोशीडूर्स होता है वहीं पर उस बिल पर discussion किया जाता है वहाँ पर भी voting होती है और उस proposal को क्या किया जाता है पास किया जाता है तो इस तरह से हम देखते हैं कोई भी हमारे जब कानून बनाया जाता है कोई भी proposal बनाया जाता कोई भी बिल तो उस bill पर लंबी discussion होती है जो opposition group के लोग होते हैं वो उस पर objection भी करते हैं उस bill से क्या benefits है इसके merits क्या है, इसके demerits क्या है वो सारी चीज़ें discussion होती है और जब उस bill पर majority बन जाती तब उस bill को क्या किया जाता है अपर house में pass किया जाता है सबसे पहले नेसिटम देखते हैं कि what is budget, budget क्या होता है budget is a lie की future account जिसको हम future account कहते है of the government का जो होता है it gives the proposal of income and expenditure of government उसमें बताया जाता है कि ये proposal जो होता है उसमें जो income है और उस income और उसके सासाथ कितने जो खर्चे हैं government के वो सारे भी बत्लों किया क्या द्होंपर सो किये जाते है और जो budget होता है वो जो budget होता है उसको represent करने का काम j又 होता है वहां के जो finance minister होते है वो उसको represent करते हैं what comprises and executed executed comprises the council minister and the chief minister execute हम उसको कहते है execute का मतलब होता है जिसमें Chief Minister और उसके जो क्यापिक Minister होते हैं वही क्या कहलाते हैं एक्जिक्यूट पावर कहलाती है पावर एड फंसन आप दे लेजिसलेटर काउंसल Legislative Council is the mainly and advisory body जो Legislature Council जो विधान परिश्यत होती है उसका mainly जो काम होता है वो कोई भी बिल अगर जो पास किया गया है उस बिल में अगर जो कमी होती है उस बिल में अगर कुछ इंप्रूमेंट करना होता है उस बिल से इन फ्यूचर में कुछ दीकतें आने वाली होती है तो उस बिल पर क्या करते हैं अपनी advisory देते हैं इसको क्या भी कहा जाता है पर्मानेंट पॉडी भी कहा जाता है वहां के दुट है चीप मिनिस्टर और मेंबडे टेश एक कांश पॉड़ होता है वहां जो state है उसके chief minister को appoint करता है और उसके जो other council minister होते है उनको appoint करने का काम होता है और उनको वो से दिलाने का काम होता है और जो एड़ोकेट होते हैं, उनको एड़ोकेट हैं, अधर ओफिशियर्स होते हैं, उनको एड़ोकेट करने का भी काम करता है। यह होना चाहीं what is the concept xqc जो konse Kayla nia कि जो हमारा इंडिया है इंडिया में कही सारे स्केट अगर हम डेली की बात करें, वहां पर 40 consistency है, मतलब चुनावी चेत्रे हैं, यूपी की बात करें, वहां यूपी में 403 क्योंकि यूपी सबसे populated जो state है, वो है, अगर हम हर्याना की हिमांचल प्रदेश की बात करें, तो वहां पर 68 है, तो इस तरह स state में अलग-अलग consistency होती है, every state is the divide into the small area, जो small area में divide होता है, इसको consistency कहा जाता है, which is the specified area, cover is the more district, जिसमें एक district या कई सारे district क्या होते, cover होते हैं, more district कवर करते हैं, each such as the consistency has and the elected and represented, और जो elected represented होते हैं, वहां से क्या होते हैं, वहां से, उनको elected किया जाता है, उनको choose किया जाता है, एक consistency में कई सारी parties के अलग-अलग जो, जो MLA's होते हैं, जो खड़े होते हैं, और उनमें से कोई एक member जो होता है, वो choose होकर कहां पर पहुंसता है, जो legislative assembly होती होँ, वहां पर पहुंसता है, यहां पर example दिया गया है, उडिशा का, कि उ 147 consistency में जो state हो divided है, अगर हम सबसे बड़े UP की, इंडिया की सबसे बड़े consistency की बात करते हैं, तो वह UP है, जहां पर 403 members in its assembly, जिसी assembly में 403 members सूझ किया जाते हैं, state which has the small population and the or small size, क्योंकि कुछ state ऐसे भी हैं, जहां पर small population और small size के भी होते हैं, तो consistency आपको समझ में आ गया होगा, क्या होता है, वह अच्छे तरह जहां से पर से कोई MLA खड़ा होता है, कोई member खड़ा होता है, अब सबसे पहले देखते हैं, member of legislative assembly जिसको MLA कहा जाता है, where every five year election is the allowance for the state and the legislative assembly, हर five years बाद five years बाद वहां पर election होते है, political parties nominate their the pupil, each consistency, हर consistency से हर party, जितनी भी party है, चाहे वो BJP की हो, Congress की हो, SP की हो, BSP की हो, other जो party होते ही, कुछ members ऐसे होते हैं, जो independent भी खड़े होते हैं, तो बहुत सारे members उस प्लेस एक ही area से खड़े होते हैं, all the members of the legislative assembly are elected on the basis of the adult franchises and the member is elected from the one consistency, और एक कॉंशिटेंसी से एक ही members होता है, वो choose होता है, और उसको किस के त्वारा choose किया जाता है, जो adult franchises होती है, adult franchises मतलब होते हैं, जो ऐसे लोग जिनकी age 18 प्लस होती है, उनको वोट देने का right होता है, जो सार भौमिक हुआ हर व्यक्ति क हो, चाहे वो किसी धर्म का हो, किसी भी caste का हो, किसी चाहे वो educated हो, uneducated हो, हर व्यक्ति को किसका right है, वो डालने का right है, वो डालने का right है, How do government form in the state? After the election of the legislative assembly, the political parties whose MLA won, जो जीतता है, more than half number of the consistency in a state, जो कोई भी parties होती है, जिसके सबसे ज़्यादा जो MLA जीतते हैं, 50% से भी ज़्यादा जिसके MLA जीतते हैं, वह party किस में होती है, majority में होती है, and has the first right, और उसी को सबसे पहला right मिलता है, to form the government of the state की, वह क्या करेगी, अपनी state पे government बनाएगी, कभी-कभी ऐसा होता है, कि 50% से भी ज़्यादा ज्यादा जिस party के vote होते हैं, उसको क्या किया जाता है, वही majority में जो party होती है, वही क्या करती है, वो अपनी government बनाती है, कभी-कभी ऐसा हो जाता है, कि कई सारी parties होती हैं, और किसी भी party को क्या नहीं होता है, मैज़ोर्टी में voting नहीं होती है, उसके क्या नहीं हो जाती है, MLA नहीं जीतते हैं, तब जब एक single party जब government नहीं बनाती है, तो वो party अब दूसरी party के साथ, तीसरी party के साथ, colliation कर के colliation government बनाती है तो ऐसी government क्या कहलाती है, कैसी कहलाती गटवंदन की सरकार कहलाती है कॉलिएशन गवर्मेंट में no single party have a clear majority उसको जब clear majority नहीं होती है different party made to join together और अलग-अलग पार्टियां उसके साथ जुड़ जाती है and form a कॉलिएशन गवर्मेंट और वैं कैसी गवर्मेंट बनाती है कॉलियेशन गवर्मेंट बनाती है, गठिवधन की सरकार बनाती है सबसे पहले हम देखते हैं कि जो पावर, चीफ मिनिस्टर की क्या पावर होती है और उसके क्या फंसन होते है चीफ मिनिस्टर इस तेट टीचर, लीडर अप ते लेजिस्लेटिव असेंबली अपनी जो कांसल मिनिस्टर होता है अपनी जो कांसल मिनिस्टर होता है and distribute करता है portfolio जो इसके department है उनको department को अलग-अलग लोगों में अलग-अलग जैसे कि education department किसी और को बाटना, health department किसी और को distribute करना, resources department को किसी और को distribute करना, इस तरह से health, public work department, education, agriculture department जो अलग-अलग minister को वो क्या करता है, divide करने का काम करता है. The CM is the main link between the governor and the state cabinet, जो governor और state cabinet की जो बीच का जो main member होता है, link होता है, वो कौन होता है, चीफ मिनिस्टर ही होता है, generally the governor exercise all his function on the advice of the चीफ मिनिस्टर, सारे function को वो देखता है और advice भी किसको देता है, चीफ मिनिस्टर को देता है, जो वहाँ का, इस स्टेट का जो governor होता है, power and function of chief minister continue है, वो यह में चल रहा है, तो the policies and working in the different minister are the monitored and co-coordinate by him, उनके दोरा coordinate किया जाता है, and submission in the president and the other meeting of the council minister, council minister के साथ और जो members होते हैं, उनके साथ जो किया होती है, meetings होती है, the member governor appoint and dismiss other minister, और government के पास भी responsibility होती है, कि वह appoint भी कर सकता है, the minister को dismiss भी कर सकता है, honest advice, उनकी advice पर chief minister allocates and the re-allocate and the portfolio among the minister, और मिनिस्टर को जो department distribute के जाते हैं, उनको redistribute, दूसरे minister को भी redistribute कर सकता है, यह सारी चीज़ें कौन करता है, यह chief minister करता है, कभी-कभी एक department होता है, किसी minister से अच्छी से smooth नहीं हो रहा है, तो किसी दूसरे minister को क्या कर देते हैं, उनको दे देते हैं, solve the channel and the communication between the minister and the legislature, bill, resolution, etc. move in the legislature must have be approval, यह सारी चीज़ें क्या होती है, must approval किया जाता है, role of media, अब दिखते हैं कि आखिरकार government के बीच में media का क्या role है, मीडिया का अगर हम रोल की बात करें, तो मीडिया का main role है, क्योंकि government की अंदर क्या क्या हो रहा है, कौन-कौन सी function हो रही है, उनको सभी लोगों तक पहुचाने का काम कौन करता है, मीडिया ही करती है, सबी लोगों को आम जो सी टीचर से उनको क्या पता चलता है, कि मीडिया की country में जो government है, वो क्या कर रही है, किसको appoint किया गया है, कौन नए cabinet minister बने है, तो वो सारी लोगों तक जो रोपोर्ट करने का काम होता है, वो कौन करती है, वो media ही करती है, मीडिया वर्क ए लिंक बिट्वीन गवर्मेंट एंड एलेक्ट्रोड विज इड़ दा कनवेश एंड़ मैसिस एबाउट तब वर्क ओवर्मेंट जो वर्क की मैसिस होते हैं, उनको क्या करती है, पहुचाने का काम करती है, मीडिया इंक्लूट्स नीज पेपर, मीडिया की इसके स्रूप में इंक्लूट्स हो थी, नीज पेपर के थूँ, टैलिविजन, ब्रोडकास्ट, रीड्यू, ब्रोडकास्ट, एट्सेटर, इस सभी की स्रूप क्या कहती है, वो सारी नीज पहुचाती है, अगर आज की हम मीडिया की बाज करें, तो वो फॉर बहुत तेजी से, बहुत दूर, और बहुत जल्दी बहुत जाती बाइट रीज यू तक है, इट अप्ट्स एंड दा मीडियम अब दा पोट्रेट, दा वेरियस पोलिसीज, एंड परफॉर्मेंस अब गवर्मेंट अब टू दा प्यूपिल, गवर्मेंट की कौन-कौन सी क्या परफॉर्मेंस है, और उनको पोट्रेट करने का जो काम है, वो कौन कर रही, मीडिया कर रही, कहां लोगों तक पहुचानेगा काम, are the Prime Minister and the representatives, और उनको किसके साथ कनेक्ट किया जाता है, लोगों किससाथ कनेक्ट किया जाता है, जो एक रही, जो रही होते है, information of the news policies, made by the government and the circulate, through the virus media channel, and reach people wide and far, और बहुत सारे चैनल्स के द्वारा बहुत तेजी से और बहुत बिस्तित रूट में लोगों तक वो नियुजे पहुचाई जाती है प्रेस के अगर हम बात करते हैं तो हमारे कॉंशिटीशन में प्रेस को फ्री पावर प्रोवाइट की गई है प्रेस जो है वो फोर पिलर के पार्ट में आता है जो फ्री है जो किसी भी किसी भी गवर्मेंट के अंडर में नहीं है जो किसी भी गवर्मेंट से किस भी तरह की कुश्यन कर सकता है और उसको right होता है वो किसी भी topic पर कोई भी question क्या कर सकते हैं पूछे सकते हैं नेस्टम देखते हैं एडिशनल इन्फॉर्मिशन है यह आपकी कि लोकसभा इस लोवर हाउस आप दे पार्लियमेंट अफ इंडिया इस दा मेड अप दे मेंबर अप दा पार्लियमेंट जिनको MP कहा जाता है इस रिप्रेजेंटेटेटिव इस सिंगल जियोग्राफिक इंडिया में हैं तो हमारा आज यह वाला जो टॉपिक है स्टेट गवर्मेंट का क्या वर्क है वो किस तरह से काम करती है तो यह वाला भी आज वामारा जो चैप्टर होता है वो फिनिस होता है थेंक्यू